हेलो एवरीवन, आज हम लोग सिख धर्म के बहुत ही क्रांतिकारी गुरु गुरु तेग बहादुर जी के बारे में जानते हैं। क्रांतिकारी युग पुरुष थे और उनका जन्म वैशाख कृष्ण पंचमी को पंजाब के अमृतसर में हुआ था। इस दिन को शहीदी दिवस के रूप में मनाया जाता है। इस दिन गुरु साहिब के इतिहास और शहादत के बारे में बताया जाता है। guru teg bahadur सिख धर्म के बहुत ही महत्वपूर्ण गुरु थे। अमृतसर में जन्मे guru teg bahadur गुरु हरगोविंद जी के पांचवें पुत्र थे। आठवें गुरु हरिकृष्ण राय जी के निधन के बाद इन्हें नौवां गुरु बनाया गया था, यानी ये सिख धर्म के नौवें गुरु थे। इन्होंने आनंदपुर साहिब का निर्माण कराया और ये वहीं पर रहने लगे। ये बचपन से ही बहादुर, निर्भीक स्वभाव के और आध्यात्मिक रुचि वाले थे। मात्र चौदह वर्ष की आयु में अपने पिता के साथ मुगलों के हमले के खिलाफ हुए युद्ध में उन्होंने अपनी वीरता का परिचय दिया था। इस वीरता से प्रभावित होकर उनके पिता ने उनका नाम teg bahadur यानी तलवार के धनी रख दिया। उन्होंने मुगल शासक औरंगजेब की तमाम कोशिशों के बावजूद इस्लाम ग्रहण नहीं किया और तमाम जुल्मों का पूरी मजबूती से सामना किया। औरंगजेब ने उन्हें इस्लाम कबूल करने को कहा तो गुरु साहब ने कहा, शीश कटा सकते हैं पर केस नहीं। औरंगजेब ने गुरुजी पर अनेक अत्याचार किए, परंतु वे अविचलित रहे। वह लगातार हिंदुओं, सिखों, कश्मीरी पंडितों और गैर मुस्लिमों का इस्लाम में जबरन धर्मांतरण का विरोध कर रहे थे, जिससे उस समय का मुगल शासक औरंगजेब इनके ऊपर बहुत नाराज़ था। आठ दिन की यातना के बाद गुरुजी को दिल्ली के चांदनी चौक में शीश काटकर शहीद कर दिया गया। उनके शहीदी स्थल पर गुरुद्वारा बनाया गया, जिसे गुरुद्वारा शीशगंज साहब नाम से जाना जाता है। इसी के साथ विश्व इतिहास में धर्म एवं मानवीय मूल्यों, आदर्शों एवं सिद्धांत की रक्षा के लिए प्राणों की आहुति देने वालों में guru teg bahadur साहब का स्थान अप्रतिम है, अद्वितीय है, बेमिसाल है, लाजवाब है।